Hi friends, welcome back to my channel. और आज हम बनाने जा रहे हैं देसी चने की बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं ये टेस्टी रेसिपी बनाना। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें ताकि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशंस मिल सकें। यहाँ पे मैंने एक बोल देसी चने को रात भर भिगो के रख दिया है पानी में, मतलब रात भर के लिए इसको सोख होने के लिए रख देंगे। यहाँ पे मैंने रेड वाला लिया है, आप चाहें तो ब्लैक वाला चना भी ले सकते हैं। ये रात भर भीगने के बाद अच्छे से सोख हो गया है। अब इसे कुकर में डाल देंगे, दो ग्लास पानी डाल देंगे, इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे और इसको उबालेंगे हम चार सीटी आने तक। चार सीटी ले लेंगे हम इसकी। ये हो गई हैं सीटियाँ। अब इसका प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ होने देंगे। ये देखिए इतने सॉफ्ट होने चाहिए चने। अगर ये इतने सॉफ्ट नहीं हुए तो उसको एक दो सीटियाँ और ले लीजिए। और ये जो पानी है चने का, इसको फेंकेंगे नहीं, इसको हम ग्रेवी के लिए बाद में यूज़ करेंगे। अब अब यहाँ पे क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, उसमें पाँच से छः चम्मच तेल डाल के गरम करेंगे। उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे, आठ से नौ यहाँ पे काली मिर्ची डालेंगे और एक तेज पत्ता डालेंगे। अब ये गरम मसाले जो हैं इनको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज और एक या दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से पकने देंगे दो से तीन मिनट तक। ये अच्छी तरीके से रोस्ट हो गए हैं यहाँ पे। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अगर आपको अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छा लगता है ज़्यादा तो आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं इसमें। बस अभी अदरक लहसुन का पेस्ट भी दो से तीन मिनट तक भूनेंगे ताकि इसकी स्मेल जो होती है वो चली जाए और ये पक जाए। ये देखिए इसको भूनेंगे दो तीन मिनट तक। अब ये पक गया है अच्छी तरीके से। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, सब्जी का टेस्ट बहुत इन्हांस हो जाता है हरा धनिया डालने से। अब इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्ची यूज़ की है। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे। सारे मसालों को अच्छी तरीके से चला देंगे। उसके बाद इसमें दो बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर को यहाँ पे चला लेंगे अच्छी तरीके से और इसका ढक्कन ढक के इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। कम से कम पाँच से छः मिनट लगते हैं टमाटर पकने में। बीच-बीच में टमाटर को चेक करते रहेंगे, ये अभी पके नहीं हैं। हाँ, अब ये फिर से इसको चेक करेंगे, ये पक चुके हैं। बिल्कुल ऐसे ही मैश हो जाने चाहिए टमाटर एकदम, तब जाके सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें जो हमने चना बॉईल करके रखा हुआ था उस चने को डाल देंगे और इसको चलाते रहेंगे कम से कम चार पाँच मिनट तक। ध्यान रहे कि इसको भूनेंगे, उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। उसके बाद जिस पानी में मैंने चनों को उबाला था उसी पानी को हम चने में डाल देंगे। एक बोल पानी मैंने और डाला है ग्रेवी बनाने के लिए इसकी। बस अब इसको चला देंगे और पानी को उबालना चालू करेंगे।
ये थोड़ा सा उबल गया है। अब मैंने क्या किया, एक चम्मच लिया है और इसको मैश करना चालू किया। जो चने होते हैं उसको थोड़ा सा मैश कर देंगे अगर आप, तो उससे ग्रेवी बहुत थिक हो जाती है। ध्यान रहेगी बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, हल्का सा मैश करना है, थोड़े से चनों को मैश करना है। आप चाहें तो इसको अलग से कटोरी में निकाल के भी चनों को मैश कर सकते हैं, बट मैंने इसको डायरेक्टली कढ़ाई में ही मैश कर दिया है। इससे इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी आ जाती है। बस अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे, इसको चला लेंगे और गैस की फ्लेम को फुल पे ही रखेंगे अभी, क्योंकि हमको पानी को उबालना है। बस ये देखिए इसमें बॉईल आ चुका है, एक या दो मिनट तक इसको उबाल लिया है। अब इसमें क्या करेंगे, मैंने इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और आमचूर पाउडर डाला है इसमें एक आधा चम्मच। आमचूर पाउडर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका, खट्टा सा टेस्ट आता है थोड़ा, तो ये चने में चने की सब्जी में बहुत अच्छा लगता है। बस अब इसमें मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है ऊपर से, थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये चने की सब्जी बनके बिल्कुल रेडी हो गई है और ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड कॉमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।